जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि आज से SSE CHSL के सारे एक्जाम, आल सिप्ट के एक्जाम सुरू हैं, तो दोस्तों मैं आपको हर रोज का पेपर, हर सिप्ट का पेपर आपको प्रोबाइड कराऊंगा, उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब ने किय है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि अगर मैं कोई भी बीडियो आपलोड करता हूं, SSE CHSL का या किसी का भी, तो उसका जो नोटिपिकेशन हों का आप तक आ जाएगा, और आप पहले पेपर को देख पाएंगे, यह सबसे बेस्ट चैनल है, जिस पे आपको डे कीतिए वेपर का रिविव करेंगे, एर ऑनियास करेंगे कि कैसे कैसे क कईसे चीऊचिन है, कि टॉपिक से क्या पुंछा गया, मैस्धनतों पुंचा गया, और ऑदल कोस्टम भी देखेंगे, जो किया मैस्ध 최대 भी पूंचे गй्ये थे तो पहला हमारा question था कि दाची ग्राम राश्टिय उध्यान कहां पर है तो दाची ग्राम यह राश्टिय उध्यान है जम्मू कस्मीर में अगला बरगिक्टी टैक्सो नामी का जनक किसे माना गया है तो यह माना गया है कार्ल लीनियस को जो कम्पूटर में प्रोसेसर या कोस्टे से एक कोस्टन और से मेरे साब से यह कोस्टन हो सकता है कि द्रोणा चार आवार्ड की मतलब शुरुआत कब हुई ती तो यह हुई 1 950 जी में एक जो आया था question कि इंडिया और US military exercise मतलब युद्धा ब्यास का एक question था कि इंडिया और अमेरिकाने युद्धा ब्याज जो होता है एक साथ सेनिक प्रेसिच्छन के लिए ये question था एक question था कि कलिंग का युद्ध कब हुआ था तो कलिंग का युद्ध हुआ था 262 से 261 BC के मत हुआ था अगला इंद्रबती टाइगर पार्क कहां पे है तो इंद्रबती जो टाइगर पार्क है जो वो है 36 गड़ में एक question था computer से कम्प्यूटर से एक question था कि SMTP का फुलफाम क्या होता है तो SMTP का फुलफाम होता है बहुता है Simple Mail Transfer Protocol एक आया था कि एक राधधानी से संबन देता कि राची किस राच की राच की राधधानी है तो obviously आपको पता होगा कि राची किस की राधधानी है चाहर खंड की अकबर के दरवार में पहला अंग्रेस सासक काउंस आया था तो मेरे साफ साइद रेफल फिच आया था एक question बुक से related था जो की सचिन से related है कि playing it's my बेग यह पुस्तक recently में अभी सचिन ने लिखी थी कुछ साल पहले जिसका नाम था कि playing it's my बेग इस पुस्तक के लेकर कोने सचिन तेंजल कर एक कोस्चन था कि vitamin A की कमी से कौन सा रोग होता है तो साइद यह option में था बंड़ान दता मैं इसे question है था कि 10 to x plus cot 2 x plus 2 कमान क्या होगा यह का था कि cos 4 pi i upon 3 is equal to क्या होगा तो दोस्तों मैं इसके अगले वीडियो में मैं इसके सारे question आपको provide कराने की कोसित करूंगा तो दोस्तों अभी तक हमारे चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को जरूर दबाएं जिससे कि आपको वीडियो समय पर उपलब दो जाए और दोस्तों जिनका खल पेपर है वो प्लीज इस वीडि करते हैं कि किस टॉपिक से क्या गया है तब पेपर का पैटर्न कैसा रहा अब हम लोग एक्जाम का एनलाइज कर लेते हैं तो इंग्लिस लेंगोज का जो इंग्लिस का जो पेपर जा था मॉडरेट था जो 17 से मतलब 17 से 21 कोस्टन थे मोह मॉडरेट थे कॉंटिटेटी एप्टिटूट में इजी मोडरेट मतलब 16 से 20 कोस्टन के बीच जनरल इंटैलिजन्स का पेपर इजी था जिसमें से आप 21 से 30 कोस्टन अटेम्ट कर सकते थे जो कि गूड अटेम्ट में चले जाते हैं जनरल अबनेस का पोर्शन इजी था 18 से 20 कोस्टन इंग्लिस का पॉर्शन देख लेते हैं तो इंगलिस था अब हम लोग इसका टॉपिक देख लेते हैं सगे सप्रेटर अब नोगे सफिल इन फ्लिंग एंग्लिस से जो कि छ्च 2 से तीन को उनरा के जो की ईजी मोडेट थे एरा डो से 3 question जो कि ये इसी मौटरन थे sentence Rearrangement से Zero question जो कि ये आया ही नहीं था idioms and clauses से 3 question जो कि इसी थे अब synonyms मतलब synonym से 2 question जो कि इसी अंतौनियम से 2 question थे एक bullish ना जो कि इसी थे active passive से 1 question था जो कि इसी था direct indirect से 1 question था phrase substitution से 1 question जो कि मौर्टर्ट था Spelling correction से एक question था, जो की easy था, close test passes से 5 question, easy, moderate था, total 25 question थे, तो पूरा paper का जो pattern था, moderate था Match से देख लेते तो ratio से एक question था, जो की easy था, average से 2 question से easy, moderate थे, number system से एक से 2 question जो की easy थे, simplification से 2 question जो की easy थे, time and bug से कोई question नहीं था Speed distance से एक question था, जो की easy था, SICI से 3 question थे, easy, moderate थे, profit and loss से एक question था, जो की easy था, coordinate geometry से एक question जो की easy था, geometry से 2 question थे, जो की easy, moderate था Mensuration से 2 question थे, जो की easy थे, trigonometry से 2 question जो की easy थे, DI से 3 question, easy, moderate था, तो overall जो pattern था, 25 question का, तो paper का label हो गया, easy और moderate अब हम लोग reasoning के बात करते हैं, analogy से 3 से 4 question थे, जो की easy थे, out one out से 2 question थे, series से 3 question जो की easy moderate थे, statement and conclusion से एक question था, जो की easy था, direction से एक question था, जो की easy था, sequence मतलब sequence से एक question था, coding decoding से एक question जो की easy, mathematical operation से कोई question था, matrix से कोई question था, blood relation से कोई question था, mirror image से एक question था, जो कीजी था, बेंड डाइग्राम से एक कोच्चन जो कीजी, पेपर फोल्डिंग से एक कोच्चन जो कीजी था, तो ओबराल पेपर का पैटन पूरा एजी था, अब जीके की बात कर लेते हैं, तो history से एक कोच्चन था, सब्सक्राइब करें और दस्तों आगे के वीडियो के अपडेट पाने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करें करना ना भूले